हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के YouTube channel stock market updates में। जो भी साथी हमारे इस चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच सके। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे 3i Infotech share के बारे में। इस शेयर की अगर मैं लास्ट परफॉर्मिंग डे की बात करूं तो आप देख सकते हैं स्टॉक में हमें 2.89% की तेज़ी के साथ कारोबार होता हुआ दिखा है। पिछले पाँच दिन की परफॉर्मेंस की बात करें तो पाँच दिन में लगभग एक परसेंट की गिरावट है। एक मंथ में तो आप देख सकते हैं 18% से ज़्यादा की गिरावट हमें स्टॉक में देखने को मिल रही है। वहीं अगर छः मंथ में देखें तो 892% के रिटर्न्स और एक साल में तो आप देख सकते हैं 980% के रिटर्न्स इसने अपने निवेशकों को दिए हैं। आज दोस्तों इस शेयर में हमें तीन बिग बढ़िया ब्रेकिंग न्यूज़ देखने को मिल रही हैं। चलिए मैं आपको वन बाय वन उन ब्रेकिंग न्यूज़ को दिखाता हूं। सबसे पहले तो आप देख सकते हैं जो 3i Infotech company है, इन्होंने एक मल्टी ईयर कॉन्ट्रैक्ट जीता है। आप इस आर्टिकल में पढ़ सकते हैं कि 3i Infotech एक global IT company on Wednesday won a multi year contract with Bamboo Rose, a major US based supply chain and enterprise product company. इनका साथ इन्होंने एक कॉन्ट्रैक्ट ये मल्टी ईयर जीता है। आगे कहता है कि as a part of contract 3i Infotech will be the preferred infrastructure management services provider as well as Microsoft cloud service provider for Bamboo Rose globally. Additionally, both companies are committed to working on a joint go to market in select geographies. तो मीन्स ये एक अच्छी न्यूज़ है 3i Infotech company के जो शेयर होल्डर्स हैं उनके लिए कि कंपनी ने एक मल्टी ईयर कॉन्ट्रैक्ट जीता है। और जैसा इनकी मैनेजमेंट लगातार दावे कर रही है कि 2022 से इनकी जो मीन्स पोजीशंस हैं, जो इनकी एक कंपनी की आउटलुक है वो ही पूरी चेंज हो जाएगी, तो उसके एक तरफ ये एक अच्छी न्यूज़ कंपनी के लिए निकल कर आ रही है। वहीं दूसरी और इम्पोर्टेंट न्यूज़ मैं आपको बता देता हूं कि जो 3i Infotech है इन्होंने अपॉइंट किया है श्री राम जी को एज ए एडिशनल डायरेक्टर इन्होंने अपॉइंट किया है। आप यहाँ देख सकते हैं, क्योंकि अगर आप इस कंपनी के शेयर होल्डर्स हैं तो आपको कंपनी की हर छोटी बड़ी अपडेट के बारे में पता होना चाहिए। ये चीज़ें भी बहुत ही वर्क करती हैं कंपनी की ग्रोथ में। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि इन्होंने श्री राम जी को additional non executive director company का नियुक्त किया है और जो ये श्री राम जी हैं, इनके पास लगभग 40 सालों का जो एक्सपीरियंस है वो आईटी इंडस्ट्री का है और इन्होंने बहुत सी जो कंपनीज़ हैं उनमें लीडरशिप पोजीशंस पर ये लगातार 20 साल से कामकाज कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं इस मीन्स जो इन्होंने ये additional non executive executive director नियुक्त किए हैं, इनका जो मीन्स इनकी जो स्किल्स हैं, जो इनका जो इतने सालों का एक्सपीरियंस है, इनका कंपनी को आने वाले समय में हमें बेनिफिट देखने को मिल सकता है। तो ये थी दोस्तों दूसरी न्यूज़। तीसरी और इम्पोर्टेंट न्यूज़ कंपनी के बारे में ये है कि कंपनी ने अपनी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग को बुलाया है और ये जो मीटिंग है ये 28 जनवरी को होने वाली है, फ्राइडे को 2022 को ये नियुक्त ये इनकी मीटिंग होगी। और इस मीटिंग में जो कंपनी जो है वो अपने जो फाइनेंशियल रिजल्ट्स हैं क्वार्टर थ्री के जो दिसंबर थर्टी फर्स्ट तक के हैं वो अपने पेश करेगी। तो ये 28 जनवरी जो ये डेट है ये आपको याद रखनी है, क्योंकि इस दिन जो कंपनी जो है वो अपने फाइनेंशियल रिजल्ट्स पेश करने जा रही है। तो ओवरऑल अगर हम बात करें तो जैसा कि तीन ये इम्पोर्टेंट न्यूज़ है, एक तो कंपनी ने एक मल्टी ईयर कॉन्ट्रैक्ट जीता है, दूसरा कंपनी ने एक नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर को नियुक्त किया है, ये भी एक अच्छी चीज़ है, और तीसरी जो है कि कंपनी जो है अपने क्यू थ्री के जो नंबर्स हैं वो अट्ठाईस जनवरी को पेश करने जा रही है। देखिए दोस्तों, अभी जो ये नंबर्स आएंगे इसका इस कंपनी की मीन्स जो आगे की जर्नी है उस पर काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट हमें देखने को मिलेगा, क्योंकि आप देख सकते हैं कि एक मंथ से जो स्टॉक में ये गिरावट जारी है, तो ये जो गिरावट है, ये जो ये प्रॉफिट बुकिंग मीन्स जो 52 वीक इनका हाई है शायद 119, उससे कंपनी ने लगातार प्रॉफिट बुकिंग हमें देखने को मिल रही है। वहाँ से स्टॉक नब्बे के लेवल पर आ चुका है। ये तो लास्ट ट्रेडिंग डे में दो तीन रुपये थोड़ा अप हुआ है, नहीं तो ये पचासी छियासी तक के लेवल पर आ चुका है। तो अभी जो इनके मीन्स आगे की जो जर्नी है, जो उस पर जो बाज़ार है वो इनके जो अभी क्यू थ्री के नंबर्स आने हैं उस पर नज़र लगाए हुए बैठा है। नो डाउट कंपनी का जो फ्यूचर प्रोस्पेक्ट्स हैं वो काफ़ी अच्छा है, क्योंकि फ्यूचर में ये लोग जो हैं आईटी सर्विसेज, आईटी सेक्टर की तो ये कंपनी है ही, साथ में ये जो लोग हैं, ये जो ये कंपनी है ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, और भी काफ़ी ब्लैक चेन है, ब्लॉकचेन है, इन काफ़ी चीज़ों में जो फ्यूचर के लिए मीन्स वर्क करने वाली हैं, पूरा वर्ल्ड में मीन्स जो टेक्नोलॉजी है उसकी तरफ जो पूरा वर्ल्ड मूव कर रहा है, उस सेक्टर में ये जो कंपनी है ये अच्छा कामकाज करती हुई हमें दिख सकती है। अभी तक तो जैसा सभी को पता है, इसमें जो अभी पीछे जो कहानी हुई, ये कंपनी पहले डीलिस्ट हुई थी, दोबारा ये रीलिस्ट हुई है, तो ये चीज़ें इसमें चली थी और कंपनी एक पेनी स्टॉक के रूप में निकल कर आई थी। सात आठ रुपये का ये स्टेक स्टॉक होता था और वहाँ से वन ट्वेंटी तक का हाई इसने लगाया था। बट उसके बाद से अब एक मंथ से आप देख सकते हैं इसमें प्रॉफिट बुकिंग हमें लगातार देखने को मिल रही है। तो अब आगे का जो नेक्स्ट स्टेप है, जो इनकी डेढ़ सौ या डेढ़ सौ से ऊपर की जर्नी है, वो जो इनके अभी जो क्यू थ्री के नंबर्स आने हैं वो ही चीज़ इसको डिसाइड करेगी। अगर कंपनी जो इनकी मैनेजमेंट है वो उनके अनुसार अगर कंपनी अपने क्यू थ्री के रिजल्ट्स पेश करती है तो नो डाउट कंपनी में हमें आगे अच्छी खासी तेज़ी बनती हुई दिखाई दे सकती है, क्योंकि इनकी मैनेजमेंट ने बार-बार ये कमेंट्री दी है कि हमारी जो परफॉर्मेंस है वो 2022 से हमारी इम्प्रूव होती हुई दिख सकती है। उन्होंने ये भी कहा था कि 2021 के जो लास्ट क्वार्टर रिजल्ट्स मीन जो अभी ये चल रहे हैं और जो 2022 का जो इनका अगला नेक्स्ट ईयर अभी जो ये चल चुका है, इसमें जो कंपनी है उसकी एसेट्स क्वालिटी में और जो इनकी मीन्स फंक्शनैलिटी में और इनके जो क्वार्टर्स रिजल्ट्स हैं, जो इनके पूरा परफॉर्मिंग का वो सिस्टम है, उसमें कहीं ना कहीं इम्प्रूवमेंट हमें देखने को मिलेगी। तो चलिए ये तो हम 28 जनवरी का वेट करते हैं, जब इनके न्यू क्यू थ्री के नंबर्स आएंगे, मैं भी आपको वीडियो के माध्यम से अपडेट बनाकर दूंगा। उसमें हम देखते हैं कि जो कंपनी का मैनेजमेंट का जो दावा है वो कितना सच होता है और कंपनी अगर आउट परफॉर्म रिजल्ट्स अच्छे देती है तो कंपनी में हमें अच्छी खासी तेज़ी हमें देखने को मिल सकती है। तो दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट तीन अपडेट्स थी जो मुझे आपको 3i Infotech company के शेयर होल्डर्स को देनी थी। आपको अपडेट्स कैसी लगी आप भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।